आजी तो यह रहा mobile 3D projector ऐसा इसके पर लिखा हुआ है mobile 3D projector यह कैसा है कैसा performance है इसका कितने का है सारी चीज़े में आपको वीडियों बताऊंगा यह देखिए कि कुछ इस तरी कैसे यहां पर चल रहा है तो यहां पर clarity देख सकते हैं और size कितने inch का size इसकी screen display का है सब वीडियो मुझे आपका स्वागत है अब projector की बहुत ज़रा demand है अभी कुछ नए projector तो मुझे समझ में नहीं आए कि जिनका में review करूँ लेकिन जरूर मैं जल्द कुछ नए projector का review आपके लेके आऊंगा यहां लिखा है open the magic तो देखते हैं किस तरह का magic xbox में यहां पे एक mobile 3D projector के नाम स बेसिकली एक mobile and larger है यानि कि mobile की screen को जो है यह बड़ा करके दिखा देगा तो plastic का है तकरीबन 200 रुपए के आसपास इसका प्राइज है वीडियो के description में link मिल जाएगा कुछ इस तरीके से देखिए पीचे से यह खुल जाएगा जितनी बड़ी screen आपको चाहिए उसे साब से आप इसको खोल सकते हैं तो पूरा ही खोलेंगे इसको देखिंगे कितना होता है और जो यहाँ पर plastic इसमें use किया गया है वो बिल्कुल ही मतलब भी समझ लीजिए अगर गिरा तो मतलब भी खतम तूट जाएगा ऐसा plastic है बिल्कुल ही मतलब हलकी quality का plastic जिसे कहते हैं बिल्क अगर इसको हम नीचे से खोल देंगे इस तरीके से तो यह थोड़ा सा जो है टिल्ट हो जाएगा उचा हो जाएगा अब इसमें आपने क्या करना है आप अपने mobile में कोई भी वीडियो प्ले करिए mobile को इसमें slide कीजिए आगे कुछ material दे रखा है plastic का जो basically हमारा lens का का काम करे है चलिए एक काम करते है mobile को उठाते है mobile पर कोई वीडियो प्ले करते हैं और देखते हैं कि स्क्रीन का साइस कितना बड़ा होता है मेरे पास में यह एक फोन है अब यहां पर क्या करेंगे ना फोन की हम पहले सबसे पहले ब्राइटनेस को बढ़ा लेंगे इसमें लगाने स है तो अगराम से 6,5 इंच अगर 7 इंच स्क्रीन का भी फोन है तो वो भी इसमें आ जाएगा तो उसको इस तरीके से स्लाइड कर रहा है आपको बस जब इसके अंदर आपको mobile होना तब इसको उठाना मत वरना mobile नीचे गड़ जाएगा क्योंकि यहां पर सिर्फ mobile स्लाइड ह रखा है उसको enlarge कर देगा यह नॉमल साइस यहां पर साइज जो है इंक्रीज हो गया तो गयने का मतलब है चेंच को mobile आप इसमें डालोगे चेंच स्क्रीन वाला तो तकरीबन 8 इंच की स्क्रीन उसके लगबाग उतना ही शाड़े 8 इंच की स्क्रीन के आसपस आपको जो है डिस्पले आपका बढ़ जाएगा मेरे इसाप से यह कोई इतना वो नहीं कह सकता कि बहुत बढ़िया गैजट है बट यह है कि जिनको अपने mobile को रखके mobile पे ही movies देखनी हैं कोई वीडियो देखना है आज कल जारता लोग mobile पे series वगरा web series वगरा देख रहे हैं तो उनके ल 200 रुपे में मैंने से खरीदा है और मैं यह expect करूँगा कि मेरे mobile की जो screen है वो display मुझे थोड़ा सा बढ़ा दिखे तो वो expectations जो है यहाँ पे बढ़िया निकलती है लेकिन build quality इसकी इतनी खास नहीं है तो इसको सिर्फ table पे ही रख सकते हैं आप इसे लेके घूम नहीं सकते क क्योंकि अगर आप mobile को slide करेंगे तो दूसरी तरफ से भी mobile निकल सकता है कि यहाँ पर फिर से एक बार देख लीजिए यह screen का size कितना यहाँ पर increase हो जा रहा है तो इसके सबसे अच्छी बात यह कि इसमें हमको light off करने की ज़रुरत नहीं पड़ेगी जैसे कि में projector में पढ़ तो ऐसे तो इसकी performance बढ़िया लगी 200 रुपे के प्राइस के सबसे अगर इसे आप लेना चाहें आपको ज़्यादा जरूरत है इस तरह की चीज़ कि आप mobile पे ही ज़्यादा चीज़े देखते हैं और as a mobile stand का भी काम करेगा क्योंकि यह और screen को भी enlarge करतेगा तो उस case में आ मैंने लिंक दे दिया है मैं कुछ ना कुछ यूनीक और कुछ ना कुछ कुमाल के गजट्स दिखाता हूं सस्ते भी और मेहंगे भी मिलते हैं अगले वीडियो में बी आर्टेक्स पर